कि आज हम इन्वार्मेंटल साइंस के पॉलुशन चैप्टर से इससे इंपॉर्टन मतलब इससे रिलेटेड हम कुछ फैक्ट्स देखेंगे एंड कुछ इंपॉर्टन क्वेस्टन देखेंगे जो कि हमारे एक्जाम पॉइंट वगी से इंपॉर्टन है और कुछ कि ऐसे होता है एक्ट क्या होते हैं इंपॉर्टन पर उसका क्या आसर पड़ता है यह सारे चीजें आज देखेंगे पॉछिए हमारा होता है पॉलिशन हमारा होता है एक अन्वांट चैंजर विद्टन फैजिकल फेचर्ट फेचर्स ऑफ एयर एक एयर और वाटर एंड लै इस पर आगे करेंगे वह हमारे कितने टाइप का होता है तो यहां पर देखो हम पहले वाटर प्लूशन पोलीशन नॉइस फोलीशन और अंपे यूशन को खेंगे हंएंगा हम थना ले लिए लवात किता कि होता है और इस पास्तुक्ष चुन कर CQ का सकते हैं वर्णिवयक definis at तो देखते हम कुछ, तो हम देखेंगे कि हमारा पहले हम एयर पॉलिशन के बारे में बात करेंगे, पहले मतना एयर पॉलिशन के बारे में बात करेंगे, एयर पॉलिशन हमारे क्या होता है, पहले बद तो आप यह जानो, it is very difficult to get clean air today, ठीक है, हमें वो purity, वो cleanness हमें नहीं मिल man-made pollution, कुछ pollution तो natural तरीके से होते हैं और कुछ हम इनसान उसको, देखो, जो हमारा यह air pollution होता है, air pollution हमारा क्या होता है, basically मैंने बताई दिया ऐसा कि, when the pollution is in the atmosphere and the sufficient quantity of atmosphere reduces then it's called air pollution, यह तो simply हमने definition देख रही, ठीक है, definition हमने देख लिए, अब हम main features देखेंगे, main air pollutants देखेंगे, किस-किस वज़े से हमारा air pollute होता है, and basically कुछ important चीजे उससे रिलेटर हमने भी देख रहे है, देखो हमारा जो main air pollutants में, हमारा से पहले तो carbon monoxide आजाता है, carbon monoxide के बाद हमारा, sorry, sulfur dioxide आजाता है, SO2, sulfur dioxide के बाद हमारा hydrogen sulfide आजाता है, H2S, उसके बाद hydrogen fluoride आजाता है, nitrogen oxide आजा and smoke of tobacco आजाता है, fluoride smoke and particles of smoke and aerosols, etc. यह सारी चीजे हमारी main air pollutants में, हमारे आते हैं, अब देखो, एक main important चीज यह देखते हैं, कि जो हमारा carbon monoxide होता है, जो हमारा carbon monoxide होता है, वो हमारे hemoglobin के साथ, इतनी तेजी से mix होते हैं, जो हमारा carbon monoxide get combined with hemoglobin more rapidly than oxygen, जो हमारा oxygen हमारे hemoglobin से मिलता है, उससे भी rapidly, उससे भी fast तरीके से, हमारा carbon monoxide मिलता है, blood से हमारे, तो यह कितना harmful gas है, हमारा carbon monoxide, ठीक है, एक चीज तो हमें यह exam point of the same important रखन जो हमारा sulfur dioxide होता है, SO2, and जो हमारा sulfur trioxide होता है, SO3, and जो हमारा nitrogen dioxide होते है, sorry, nitrogen oxide होते है, यह react करते है, environmental water से, and form क्या करते है, sulfuric acid form करते है, nitric acid, इनी acid को हम क्या कहते है, acid rain कहते है, these acids reach to the earth with rain water are called acid rain, ठीक है, acid rain की वज़े से कितनी चीजे हामफुल, मतलब कितना effect पढ़ता है, हमारे आगरा के तैज मेहल पर देख लो, और अधर चीजों पर भी, तो यह acid rain बहुत ही बुरा होता है, और जो कि carbon dioxide, sulfur trioxide, nitrogen oxide, यह environmental water के साथ react करके, हमारा nitric acid and sulfuric acid बनाते है, ठीक है, and वो घटना तो आपको पता ही होगा, याद ही होगा, जो हमारा 3rd December 1984 को हुआ था, 3rd December 1984 को यह हमारा incident हुआ था, gas leak थी वचे से, हमारा methyl isosnite जो gas leak हुआ था हमारा होपाल में, कौन से company, making fertilizer कुछ बनाने वाली कोई company थी, union carbide factory, ठीक है, union carbide factory हमारी जो थी, उसमें कितना, मतलब कितने लोग की जान गई थी, और वो incident बहुत ही, मतलब painful उसे याद करो तो अजीब सा ल प्रवर और पेशाम यह ऌगा थी, नेचेरल सोवसेस में, नेचारल सोर्सेस में हमारा और आता है, ड्रत वाहने, few थी, on chop, लेकलन में, में, अपर कहले में, को wr lifts onto till degaHaarl behavior हो हमार्प्र आते है, थी तो नेचेरल सोर्स होते है, एक मेंT में में कैistling, कोस्मिक दस्ट भी का जाएगा इन और वेजिटिटिव दिका भी हमारा आजाएगा इसमें ठीक है एक्स्टर टेरीस्रियल बॉडी इसमें आएएंगी नाश्रो सोर्सेज में अगी और मैं में मेरला क्या आजाएगा पहली बात तो इंसानों के त्वारा ही हम कह सकते हो रहा है और डिफॉर्स्टेशन आजाएगा बर्निंग ऑफ फसल फ्यूल्स आजाएगा बैकुलर इमिजन आजाएगा रैप इंडिस्टिलाजिशन आजाएगा यह सारे मैनमेड सोर्सेस के अंडर में आजाएंगे ठीक है तो इंसानो क्या योगजाना है थोड़ा साशले से देख लेते हैं जो इतनी रैपिडली इंक्रीज्द फॉरा इंक्रीजिशन आजाए रैपि इंप्रेश्टरिशन ल चेंज़ फोपुलिशन यह जो है एंड्र पोलेशन में बहुत ही जो इतनी तेजी से बढ़ रहा है इंप्रीज ब और मेंसे शुखनी दिर्डायन को करने मजद है में हमारा भूस्यहें Selameless क्वियम करी बनेीजिर एक वोर्यस की सब्सक्राइब डब सारण ही किरोन सब्सक्राइब रहे है रोंच आङ कि बुस्क्राइब जो स्क्राइब आप paarपुपलीशन इस सब्सक्राइब तो global warming and loss of forest and wildlife species सब को खत्रा होता है ठीक है wildlife species भी बहुत जादा effective होती है जब इनसान इनसान हर जगा रहेंगे तो बिचारे मतलब यह जानवर कहा जाएंगे तो इसमें इनकी क्या गलती है इसमें हम इनसानों की ही गलती है गही नहीं है अगला हमारा man-made sources में क्या जाजाएग कितना जादा effect डालता है हर तरीके से यह तो हमें बताने की जरूरत में पड़ेगे ठीक है अगर हम सबसे जादा most important gas देखें जो हमारा indoor air pollutant होता है वो हमारा होता है redon gas ठीक है यह important चीज है redon gas अभी अजानक से मैंने बोल दिया अब हम कहां पे थे deforestation पे थे तो cutting of plants पे हम मतलब यह indiscriminate तरीके से जो हम plant को cut करते हैं ठीक है अब देखो जो developed countries होती है वो जंगलों को काटनी के कई सारे reason होता है कभी industrialization की वज़े से कभी paper बनाना हुआ मतलब बहुत सारे जंगलों के तो बहुत सारे ही work है तो मतलब लोग जो developed countries होती है हमारी वो 71% of the world's paper production करते है देखो Asia जो हमारा है ना वो largest producer of paper में मतलब count होता है उसका ठीक है आ देखो हमने short short में देख लेते हैं साथा डीटेल में निसारे कुछ important facts देख ले रहे हैं deforestation हो गया and burning of fuels में हम आगे burning of fuels में हम आगे burning of fossil fuels में हम आगे सारी तो जो हमारा fossil fuels को burn क्या दाता है about 97% of the energy is generated by fossil fuel जैसे coal हो गया हमारा, oil हो गया, natural gas हो गया हमारा इन सब की वज़े से and जो हमारा major fuel burning sources होते हैं, automobile, thermal power plants, heating of plants and industrial processes, burning of fossil fuels produced about two-third of the SO2 यह हमने देख लिया and हम देख लेंगे, vehicle emission में अगर हम देखेंगे, तो अब हम vehicle emission देख लेंगे, rapid industrialization देख लेंगे थोड़ा सा देखो, जब हम बात कर रहे हैं भी, vehicle emission पे, तो इसमें इसमें यह बताने की ज़रूत नहीं, traffic को देखते हुए कि मतलब कितना ज़्यादा ही सड़क पे चलना जाता है, सांस लेना कई बारी मुष्कळ हो जाता है तो इससे हम अंदाजा लगा सकते हैं कि हमारी सड़क पर जो गाडियाँ चलूरेंगे, इससे हमें कितना जादा खत्रा है, मतलब हम फील कर रहे है वो चीज़े, तो atmosphere ने जाकर कि कितना ज़्यादा कर रही है वो तो मतलब पता ही होगा देखो more than 75% of the total 75% of the total air pollution due to releases of toxic gases ठीक है जो जहरीली कैसे निखलती है vehicle से ये तो बहुत ही जादा pollution create करती है फिलाल हम अगला देखते है अपना man-made sources में हमारा अगला कौन सा आता है rapid industrialization rapid industrialization भी एक major role play करता है इसमें ठीक है air pollution में the major sources of air pollutants are chemical industries basically है ना देखो जो एक the family man है था उसमें chemical lead chemical के तरीके से इसमें chemical factory में जो जो ये chemical factories होती है ना इंडस्ट्री होती है ये बहुत ही ज़्यादा harmful होती है और ये बहुत ही ज़्यादा भी पाल वाला मैंने आपको पताया है कि कैसे gas रिलीज हुआ था जो टॉक्सिक गैसे होते हैं बहुत तरीके से नुकसान पहुचाते है इंसाम को ठीक है जो हमारा Central Pollution Central Pollution Control Board होता है CP CP यह होता है has identified 17 categories of most polluting industries ठीक है इन्होंने categorize कर दिया था Central Pollution Control Board हमारा यह जो है जिसमें से हमारा 77% of the industries contribute to water pollution और उसमें से 15% to the air pollution और रिमेनिंग था हमारा 8% to both air and water pollution ठीक है यह इतनी देर से हम air pollution पर बात कर रहे थे ठीक है आप हम थोड़ा देख लेते हैं water pollution देखिए यह जो मारे water pollution की बात अभी हम कर रहे थे water pollution बेसिकली मारा क्यों होता है water pollution मारा इसलिए होता है mixing of unwanted substances with water is called water pollution and जो हमारा unwanted चीजे mix होता है water में इस वाज़े से हमारा water pollution होता है अब देखो सबसे दुख की बात है कि हमारे अर्थ पे only बेस्ट करते हैं आपानी को कि लगता है कि जैसे बस कुछ नहीं है मतलब water means nothing ठीक है usable water जबकि 20-30% ही है हमारे अर्थ पर जो हमारे sources of water pollution है उसमें क्या-क्या है बिसिकली उसमें हमारे water pollution में जो है वो water sea water pollution is due to और देखो यह तो हो गया and sea water क्यों pollute होता है क्यों pollution होता है इसमें sea water में हमारे due to mixing of heavy metals the metals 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 and carbon carbon hydro carbon and petroleum etc in water जो हमारे sea water होते हैं वो इस वज़े से pollution होता है इसमें क्योंकि मिक्स हो जाता है heavy metals hydrocarbon petroleum यह सारी चीजे में सुझाते हैं हमारे water में अब देखो contaminated water की वज़े से हमारा अगर contaminated water in mercury in which mercury is present cause mini matter disease mini matter disease के बारे में आपने सुन ही होगा mini matter disease जो है यह बहुत ही harmful मतलब बहुत ही dangerous कह सकते हैं यह क्यों होता है क्योंकि अगर water में mercury मिला हो तो यह disease हमारा हो जाता है ठीक है और जो हमारा pollution होता है river में उसको मेजर किसे करते हैं pollution of river water is measured by oxygen dissolving it ठीक है और जो हमारा होता है in some part of India यह तो मुझे सबसे ही bad मतलब लगा था मैंने की पड़ा था कि in some part of India arsenic is found as pollutant in drinking water हमारी गंगा रिवर में इतना ज्यादा पॉलिशन की वज़े से arsenic पाया गया था है ठीक है और जो हमारा होता है chlorine dioxide and chloramines are used as disinfecting water इससे हम water को disinfected करते हैं ठीक है जिसमें हमारा chlorine होता है हम अपना थोड़ा सा और water pollution के बाद जो water होता है हमारे लिए water इतना important होता है हर इंसान के लिए and हर species के लिए water the most abundant and natural resources is extremely essential for survival of all organisms फिर भी मतलब हम इसको इतना ज्यादा पॉल्यूट कर दिया है इसको इतना ज्यादा मतलब without care अगर हर परसन को care के साथ मितलब use करें कम use करें साधानी से use करें water को गंदा ना करें जादा river में जाकर के मतलब गंदगी ना फेके हमारे कुछड़े ना जाएं तो कितना अच्छा होगा मतलब कितने जल्डी ही मतलब हर इंसान चाहेगा तो ही तो ठीक होगा अब कुछ जो है वह देख लेते हैं अपना कुछ अपने यह देख लेते हैं पर्यावरण संस्थान भी देख लेते हैं इतना हमने थोड़ा सा इतना पड़ा तो थोड़ा सा देख लेते हैं जैसे हमारा central pollution control board हमारा कहां पे है न्यू टैली में यह important है फिण भारती प्राडी विग्यान शर्विक्षणक करते हैं कोलकाता में यह पिर भारती संस्थान भूपाल में न्यूल्यान शमते हैं यूशन ऑफ ऐसले जा लेएनज वेज़म apवाइस हो लेक्सकर साहँ सांद करने स्थान काकई ₹asai ग्यार्ट ईयर के घूट रे कि अग्या से प्यार जाए खाता है